हाई फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई चैनल सोमीज आर्ट तो आज मैं आपके साथ आइस क्रीम स्टीक से एक प्रे और कोस्टर सेर करने जा रही हूं कि बहुत ही इजी है और देखने में भी बहुत ज्यादा सुन्दर है मुझे तो एक इन नहीं वो रहा है कि मैं इसी तरह आइस क्रीम स्टीक से एक प्रे बना सकती हूं तो चलो अज का वीडियो शुरू करते हैं यह मेरे पास एक वेस्ट यह बोर्ट था आप एकजम बोर्ट वेस्ट एक जम बोर्ट से भी कर सकते हो इसके लिए मैं पहले आइस क्रीम स्टीक को छोटे-छोटे पीशेस से कट कर लेंगे इसी तरह मैंने बहुत सारा आइस क्रीम स्टीक कट कर लिया और आइस क्रीम स्टीक का आगे और दीछे वाला पोर्शन में बात दे रही हूं इसी तरह मैं बहुत सारे पीसेस कट कर लिया अब एमडीएफ बोर्ट के उपर ब्लू लागा के मैं एक एक करके आइस क्रीम स्टीक को लगा देंगे मैं इसी तरह स्टीक को लग रही हूं इस तरह में फाइब और इस तरह फाइब करके इसे यह देखने में बहुत ही आच्छे लगीगा मैं इसी तरह करके थ्री लाइन कर डूंगी और उपर बाला साइड में में शीक्स लाइन कर लिया इसी तरह में पूरो पूरा कंप्लीट कर लिया अब इसका फ्रेम बनाओंगी इसके लिए मैंने आइस क्रीम स्टीक का जो आगे और पीछे बाला पॉर्शन है वो काट कर लिया और फिर इसके उपर एक की उपर साइड में एक इसी थारा लगा देंगे मैं एक एक करके उपर उपर फोर स्टीक को लगा दिया क्यूंकि मैं थोड़ा फ्रेम को हाइक में थोड़ा लंबा कर लेना चाहती थी तो हो गया मेरा पूरा फ्रेम रेडी इसी तरह स्टीक को ग्लू के हिल्ट से लगा दिया कि देखने में भी बहुत अच्छा लग दाया है अब इसके साइड में जो राफ एग राफ एग इससे इसे में आइसकिन स्टीक को छोटा-चोटा कट करके लगा देंगे इससे फेनिसिंग प्री अच्छा होगा इसी तरह करके में चारो साइट में लगा दिया अब इसके स्ट्रे का मैं हैंडल बन रही हूं इसलिए मैं इसी नाप का तीनों आइसक्रीम स्टीक कट कर लिया और एक के उपर एक एटच कर दिया इस तरह में दोनों हैंडल रेडी कर लिया अब मैं आइसक्रीम स्टीक का जो आगे और पीछे बाला पोर्शन था उसे फोर फीशेज करके लेकर एक के उपर एक लगा देंगे इसी तरह में फोर फीशेज रेडी कर लेंगे अब मैं मीडिल वाला पोर्शन को मार्ट कर लिया और चोटा-चोटा जो रेडी के रेडी कर लिया और पहले इसके उपर वो लंबा बाला हैंडल लगा दिया इसी तरह करके में डोनों हैंडल लगा देंगे अब इसे ड्राइब होने के लिए फुछ दे रहना परेगा और इसके बाद में थोड़ा ऊदें फिनिस देने के लिए लाउन कलर के वास्त वाटर मिक्स करके मैं प्रेको कलर कर देंगी इस ट्रेको मैंने एमाजन पर देखा था बट वो उसका रेट बहुत ही ज़्यादा था तो मैंने सोचा के यह में घर पर ही पनाऊंगी बट पनाने के बाद यह इतना सुंदर होगा मैं सोच भी नहीं सकी तो इसी तरह करके मैं फूरे प्रे को कलर कर दिए और इसका फ्रेम को भी मैं कलर कर दी और साइड बाला कोर्शन को जिस जएगा पर मैं स्टीक लगाया था उसी जएगा पर मैं कलर कर दिया तो हो गया मेरा पूरा कालर कंप्रीट अपने नेरो लैक का वार्निस लेके इसके उपर अच्छी से लगया देंगे इसके लिए ज्यादा गुड़ फिनिसिंग आएगा और पूरा उड़न की तरह होगा मैं इस बार्निस का दो कोड लगाया कि मैं थोड़ा फिनिसिंग लेना चाहती थी तो हो गया मेरा प्रेय रेडी अब मैं दो कोस्टर बनाऊंगी इसके लिए मैं जिस माप का कोस्टर बनाना चाहती हूं उसी माप से आईस्क्रीम स्टीक को कट कर लेंगे मैं दो कोस्टर के लिए टोटल नाइन फिसेस और नाइन फिसेस एंड नाइन फिसेस स्टीक कट कर लेंगे और दोनों को इस तरह रखके इसके उपर एक एक करके स्टीक लगा देंगे कर दो भाइन पिसेसस्टीक कर लेंगे इसी तरह करके मैं दो कोस्टर रेडी कर लिया अब इसके उपर उस वाटर और ड्राउन कलर से प्रेंट कर लेंगे ट्रेकी तरह ही और फिर इसके बाद नेरोलेक का वर्लिस लेकर दो कोड एपलाई कर देंगे तो एरा कोस्टर रेडी हो जाएगा अब बर निस एपले कर देए हैं कि अखो गया मेरा पोस्टर और ट्रेका सेट आप चाते हो तो इसे ट्राइ कर सकते हो बहुती इज़ी और देखने में भी बहुती शुंदर है आज मेरा DIY आपके साथ आप देखा हो मक्त होता है एक वीडियो पर तब तक के लिए बाइबाइ और मेरे वीडियो को अगर अच्छा लगे तो प्रीज मेरे वीडियो को विजित करना कमेंट करना लाइक करना और मेरे चैनल को सब्स्क्राइब करना जज मेरे करना SULF, आपके साथ हो आपके साथ पर तक करना Benni मेरे बाइबाइ और मेरे देखान लाइक लेखा करना है झाल झाल